Hello everyone, welcome back. देखिए, Allahabad High Court ARO की टेस्ट सीरीज़ चल रही थी। डिस्कस करते हैं टेस्ट नंबर ट्वेंटी थ्री, तेईसवा टेस्ट है और एग्ज़ाम है आपका चौबीस और पच्चीस फरवरी को। बारह से तेरह दिन का टाइम है। इम्पोर्टेंट टेस्ट है ये भी। हिस्ट्री पर फोकस करेंगे, भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टेस्ट है आने वाला उसका नोटिफिकेशन आपको करेक्ट टाइम पर मिल जाए। अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर बनता है मेरे लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, इम्पोर्टेंट है एक एक प्रश्न और सीधा सीधा परीक्षा में पूछा जा सकता है, ध्यान देना। पहला, केसरी समाचार पत्र का संपादक कौन था? बताइए कौन था केसरी समाचार पत्र का संपादक इनमें से? दो सेकंड का टाइम है। केसरी के संपादक थे Bal Gangadhar Tilak. Option number D correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पचपनवें अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? देखिए सबसे लास्ट अधिवेशन था पचपनवा अधिवेशन, वो कहाँ हुआ था? ये मेरठ में हुआ था, याद रखना मेरठ में हुआ था। कब हुआ था? 1946 को, क्योंकि इसके अगले साल तो देश आज़ाद हो गया था। बताइए कौन थे इसके अध्यक्षता करने वाले अध्यक्ष थे? जे बी कृपलानी। करेक्ट हो जाएगा बी आंसर। कौन थे? जे बी कृपलानी। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। जय हिंद का नारा किसने दिया था? बताइए। सुभाष चंद्र बोस ने दिया था जय हिंद का नारा। अगला प्रश्न है, who lives if India dies कथन किसका है? बताइए किसका है इनमें से? देखिए अटल बिहारी वाजपेयी का नहीं है, दयानंद सरस्वती का नहीं है, आत्मा गांधी नहीं है, ये महात्मा गांधी है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, यह है जवाहरलाल नेहरू का। Who lives if India dies तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा है। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से किसका मिलान सही नहीं है? किसी एक का मिलान यहाँ सही नहीं है, बाकी तीनों के मिलान सही है। पहला देखते हैं, माउंटबेटन योजना जून उन्नीस सौ सैंतालीस सही है, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस। कैबिनेट मिशन योजना मार्च उन्नीस सौ छियालीस, ये भी करेक्ट है। बेवेल योजना जून उन्नीस सौ पैंतालीस, ये भी करेक्ट है। क्रिप्स मिशन ये इनकरेक्ट है, गलत है, क्योंकि ये मार्च तो सही है लेकिन ये उन्नीस सौ चालीस नहीं है, ये उन्नीस सौ बयालीस है, नाइनटीन फोर्टी टू। तो इसका जो सही नहीं है वो कौन सा सही नहीं है? तो यहाँ डी इनकरेक्ट हो जाएगा, ये बाकी तीनों करेक्ट हैं। अगला प्रश्न है, भारत की स्वतंत्रता के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? बताइए कौन था इंग्लैंड का प्रधानमंत्री भारत की स्वतंत्रता के समय? वो थे क्लीमेंट एटली। कौन थे? क्लीमेंट एटली। अब्राहम लिंकन तो अमेरिका से संबंधित है। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है बताना है।
पहला पढ़ते हैं, प्रिजन डायरी के लेखक जयप्रकाश नारायण हैं, करेक्ट है। संघर्ष की ओर पुस्तक जयप्रकाश नारायण ने लिखी, ये भी करेक्ट है। द लाइफ डिवाइन के लेखक अरविंद घोष हैं, ये भी करेक्ट है। देखिए एक ही प्रश्न में तीन प्रश्न बना दिए वैकल्पिक, तो इसका आंसर हो जाएगा सभी कथन सत्य हैं। तो क्या मारोगे इसका? डी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, आठवां प्रश्न क्या कहता है, देखिए ब्रिटिश साम्राज्य ने भारत स्वतंत्रता अधिनियम पर कब हस्ताक्षर किए? तो ये किए थे उन्नीस सौ सैंतालीस में। उन्नीस सौ सैंतालीस में कब? 18 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को जो ब्रिटिश सम्राट था उसने भारत के स्वतंत्रता अधिनियम पर हस्ताक्षर किए थे। <clears throat> चलिए अगला देखते हैं, नवा प्रश्न क्या बोलता है। इंपॉर्टेंट है, पचास प्रश्न का सेट। स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया एग्जाम में, इसलिए इंपॉर्टेंट है। सी राजगोपालाचारी थे। भारतीय पूछा है यहाँ पे, भारतीय और स्वतंत्र भारत के पूछा है और भारतीय पूछा। अगर यहाँ भारतीय नहीं होता तो कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन। भारतीय लग गया तो सी राजगोपालाचारी। अगला देखते हैं, स्वतंत्र भारत के पहले विधि मंत्री कौन थे? बताइए कौन थे विधि मंत्री? ये थे भीमराव अंबेडकर। बैरिस्टर की उपाधि थी इनके पास। चलिए अगला, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पाकिस्तान शब्द का निर्माण चौधरी रहमत अली ने किया था। करेक्ट है, पाकिस्तान शब्द की बात हो रही है तो पहला करेक्ट हो गया। मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र पाकिस्तान बनाने का विचार सर मोहम्मद इकबाल ने दिया था, ये भी करेक्ट है। देखिए देखिए पाकिस्तान शब्द किसने दिया? चौधरी रहमत अली ने। और पाकिस्तान अलग राष्ट्र बनाया जाए, ये किसने कहा? मोहम्मद इकबाल ने। और मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान की मांग लाहौर अधिवेशन 1940 में की गई। बताइए करेक्ट है या गलत है? ये भी करेक्ट है। तो सारे के सारे कथन सही हैं, तो इसका करेक्ट लगाओगे, डी करेक्ट लगाओगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है सारे के सारे। अगला प्रश्न है, इस तरह से पूछा जा सकता है, मल्टी डायमेंशनल क्वेश्चन बनाकर निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, असत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? चलिए एक एक करके पढ़ते हैं। पहले को, भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 को प्रारंभ हुआ था, करेक्ट है। इस आंदोलन में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था, ये भी करेक्ट है। इस आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी को गिरफ्तार नहीं किया गया था, देखिए यही इनकरेक्ट है, क्योंकि महात्मा गांधी गिरफ्तार हुए थे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भी, उनको आगा खां पैलेस में नज़रबंद कर दिया गया था। इस आंदोलन को स्वतंत्रता आंदोलन की अंतिम लड़ाई कहा जाता है, ये करेक्ट है। तो यहाँ क्या मारोगे इसका? सी मारोगे, क्योंकि ये इनकरेक्ट है। अगला प्रश्न है, किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग लिया था? तो कांग्रेस ने की तरफ से महात्मा गांधी ने भाग लिया था और ये भाग लिया था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में। अगर कोई ऐसा प्रश्न आता है कि ऐसा कौन सा व्यक्ति था या ऐसा कौन थे जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था, तीनों गोलमेज सम्मेलन में, तो उसका आंसर हो जाएगा भीमराव अंबेडकर। यहाँ जो आंसर है कांग्रेस ने, महात्मा गांधी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। पूना पैक्ट किसके बीच हुआ था बताइए? पूना पैक्ट महात्मा गांधी और जवाहरलाल नेहरू के बीच नहीं हुआ था, गांधी और क्लीमेंट एटली के बीच नहीं हुआ था, गांधी और इरविन के बीच भी नहीं हुआ था, ये हुआ था महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच। पूना पैक्ट हुआ था महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच। कब हुआ था ये? 1932 में हुआ था। क्या हुआ था इसमें? जो कम्युनल अवार्ड होते हैं, मतलब जो दलितों के लिए जो पृथक निर्वाचन की व्यवस्था थी चुनाव कराने की, वो कैंसिल कर दी गई। लेकिन क्या हुआ, दलितों को आरक्षण दिया गया सीटों में, इसलिए इम्पोर्टेंट है, याद रखना इसको। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई थी? तो देखिए 1948 में हुई थी, सबको पता है, 30 जनवरी 1948 में। देखिए जन्म तो 2 अक्टूबर सभी याद रखते हैं, लेकिन इस तरह से अगर पूछा जाए प्रश्न तो इसको गलत मत करना, 30 जनवरी 1948 इसका करेक्ट आंसर है, महात्मा गांधी की मृत्यु हुई थी। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे, कब लौटे थे बताइए? ये लौटे थे, जब ये लौटे थे तो उस दिन प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं, यानी 9 जनवरी 1915 को लौटे थे और 9 जनवरी को हर साल प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। इस तरह से ही प्रश्न पूछा जा सकता है, प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 जनवरी को मनाया जाता है। इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है, मतलब गलत है? देखिए चंपारण सत्याग्रह 1917 में सही है, बंगाल का विभाजन 1960 कहाँ 1905 में हुआ था ये, तो दूसरा इनकरेक्ट हो गया, आंसर मिल गया। अहमदाबाद मिल मालिकों की हड़ताल 1918 सही है, खेड़ा सत्याग्रह भी 1918 सही है, तो कौन सा इनकरेक्ट हो गया इसमें? बी इनकरेक्ट हो गया, बी मारोगे। अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग कब किया था? ये इंपॉर्टेंट है, असिस्टेंट कमांडेंट तक के एग्जाम में पूछा जा चुका है। ये किया था अहमदाबाद मिल मजदूरों के आंदोलन के समय महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग किया था। अगर भारत में सत्याग्रह का प्रयोग आ जाए सबसे पहले कब किया, तो उनसा उसका आंसर है 1917 में चंपारण सत्याग्रह में। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, किस कारण साइमन कमीशन का विरोध किया गया? पढ़ते हैं चलिए क्या है, किस कारण विरोध किया गया। वह एक वर्ष पहले ही आ गया था, गलत। साइमन कमीशन में कोई भी सदस्य भारतीय नहीं था, ये करेक्ट है। साइमन कमीशन का विरोध नहीं किया गया था, ये भी इनकरेक्ट है। तो देखिए साइमन कमीशन जो था वो 1927 में गठित किया गया था और भारत में ये 1928 में आया था। इसका विरोध किया गया था <clears throat> क्यों? क्योंकि इसमें एक भी सदस्य भारतीय नहीं था, सारे के सारे अंग्रेज थे और इसी का विरोध करते हुए लाला लाजपत राय के सर पे लाठी चार्ज कर दी गई, जिससे उनकी मृत्यु हो गई विरोध करते हुए। पूछा जा सकता है।
और इसी के दौरान उन्होंने कहा था कि मेरे सर पर मारी गई एक एक लाठी अंग्रेजी हुकूमत के ताबूत की कील बनेगी। अगला प्रश्न, जब अमृतसर पंजाब के जलियांवाला बाग में जनरल डायर ने अंधाधुंध गोलियां चलाई तो वहां जमा हुए लोग किसकी गिरफ्तारी के विरोध में जनसभा कर रहे थे? देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट है। तो इसका आंसर है डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू। जब जनरल डायर ने गोलियों, अंधाधुंध गोलियां दागने का आदेश दिया था, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था जलियांवाला बाग हत्याकांड। अगला प्रश्न है और इम्पोर्टेंट प्रश्न है जलियांवाला बाग हत्याकांड से संबंधित। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी सर की उपाधि त्याग दी थी? कौन सी उपाधि? सर की उपाधि। तो यह त्याग दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने। और जमनालाल बजाज ने भी एक उपाधि त्यागी थी, वो कौन सी थी? वो थी राय बहादुर। किसकी उपाधि? राय बहादुर। ये याद रखना, राय बहादुर की उपाधि जमनालाल ने त्यागी है और रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि त्यागी है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई थी? तो पूर्ण स्वराज्य की मांग उसी अधिवेशन में की गई थी जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी और ये था लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस। इम्पोर्टेंट है और इजी भी है और रिपीटेड भी है। अगला प्रश्न देखते हैं, स्वराज्य पार्टी का गठन कब किया और किसने किया? 1925 में एनी बेसेंट सरोजिनी नायडू गलत। 1923 मोतीलाल नेहरू राजेंद्र प्रसाद गलत। देखिए लोगो आ गया, सब्सक्राइब कर लेना। 1923 महात्मा गांधी अंबेडकर गलत। 1923 मोतीलाल नेहरू और सी आर दास, ये करेक्ट है। तो देखिए इस लोगों के पीछे यहाँ सी आर दास छिप गया है। तो स्वराज्य पार्टी का गठन कब और किसने किया था? तो 1923 में किया था मोतीलाल नेहरू और सी आर दास ने। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, चौबीसवां, असहयोग आंदोलन क्यों स्थगित कर दिया गया था? बताइए क्यों स्थगित कर दिया गया था असहयोग, असहयोग आंदोलन? क्योंकि लोग एकत्रित नहीं हुए थे, निरर्थक कथन है। काकोरी डकैती के कारण, ये भी गलत है। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में, ये भी गलत है। यह किया गया था चौरी चौरा कांड की हिंसक घटना के कारण। देखिए चौरी चौरा कांड 1922 में हुआ था और 1922 में ही असहयोग आंदोलन चल रहा था। 1922 में हुआ क्या था चौरी चौरा कांड में? अंग्रेज अधिकारियों को जो पुलिस में कार्यरत थे उनको थाने के अंदर बंद करके जिंदा जला दिया था भारतीय क्रांतिकारियों ने। इसी के, इसी हिंसक घटना के कारण महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया।
अगला प्रश्न, इंडियन ओपिनियन नामक पत्रिका का प्रकाशन महात्मा गांधी ने कहाँ किया? तो यह किया था, पहले ही कर दिया था जब ये साउथ अफ्रीका में रहते थे, मतलब दक्षिण अफ्रीका में रहते थे। सी करेक्ट हो जाएगा। सैन फ्रांसिस्को में 1913 में लाल हरदयाल ने किसकी स्थापना की थी? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? बंगाल विभाजन 1905 में हुआ था, करेक्ट है। बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया था, ये भी करेक्ट है। बंगाल विभाजन को 1911 में रद्द कर दिया गया था, ये भी करेक्ट है। सभी कथन सत्य हैं, सही है। तो क्या मारोगे इसका? डी मारोगे। अगला प्रश्न बढ़ते हैं, तेजी से पकड़ते हैं थोड़ी। किसने 1916 में अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना की थी? किसने की थी अखिल भारतीय होम रूल लीग की स्थापना? देखिए दो रूम होम रूल लीग थे, और एक तो आ, बाल गंगाधर तिलक का और दूसरा एनी बेसेंट का, जो बड़े स्तर पर था, अखिल भारतीय स्तर पर था, उसकी स्थापना की थी एनी बेसेंट ने। इस तरह से पूछा जा सकता है प्रश्न। अगला प्रश्न है, काकोरी षड्यंत्र के तहत निम्नलिखित में से किसको फांसी नहीं हुई थी? राजेंद्र लाहिड़ी को भी हुई थी, रामप्रसाद बिस्मिल को भी हुई थी। फाक उल्ला नहीं है, ये अशफाक उल्ला खां है, प्रिंटिंग मिस्टेक है, याद रखना, ये अशफाक रह गया इसमें। अशफाक उल्ला खां को भी हुई थी, भगत सिंह को नहीं हुई थी, क्योंकि भगत सिंह को काकोरी षड्यंत्र में फांसी नहीं हुई थी, इनको लाहौर षड्यंत्र में फांसी हुई थी, ये याद रखना। अगला प्रश्न है, मार्ले मिंटो सुधार कब लाया गया? तो ये 1909 में लाया गया मार्ले मिंटो सुधार, संवैधानिक सुधार था। अगला प्रश्न है, इनमें से किसको भारतीय क्रांति की माता कहा जाता है? तो देखिए किरण बेदी नहीं है, एनी बेसेंट नहीं है, सरोजनी नायडू नहीं है, ये है मैडम भीम खाजी कामा। कौन है? मैडम भीम खाजी कामा को भारतीय क्रांति की माता कहा जाता है। अगला प्रश्न है, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ था? देखिए गदर पार्टी जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा उसका ये आंसर है गदर पार्टी सैन फ्रांसिस्को में और 1913 में हुई थी और मुख्यालय था सैन फ्रांसिस्को में। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगला प्रश्न है, इनमें से किसने चटगांव शस्त्रागार पर धावा बोला था? ये रिपीटेड क्वेश्चन है पीसीएस में ही, पीसीएस में रिपीटेड क्वेश्चन है ये। करेक्ट आंसर है इसका सूर्यसेन। सूर्यसेन ने चटगांव शस्त्रागार पर धावा बोला था। यहाँ भगत सिंह का संबंध लाहौर षड्यंत्र से है, रोशन सिंह का संबंध भी लाहौर षड्यंत्र से है, नहीं इसका काकोरी षड्यंत्र से है, बटुकेश्वर दत्त का लाहौर षड्यंत्र और भगत सिंह का भी लाहौर षड्यंत्र से। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन लाहौर षड्यंत्र से संबंधित नहीं है? तो देखिए सुखदेव हैं, भगत सिंह हैं, राजगुरु भी हैं, अशफाक उल्ला खान नहीं है क्योंकि ये काकोरी षड्यंत्र से संबंधित हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अशफाक उल्ला खां। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने उन्नीस सौ उनतीस में दिल्ली में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में बम फेंक कर इंकलाब जिंदाबाद का नारा लगाया? बताइए किसने लगाया? बटुकेश्वर दत्त और राजेंद्र लाहिड़ी गलत, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह करेक्ट, बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह करेक्ट, क्योंकि यहाँ अशफाक उल्ला खां काकोरी षड्यंत्र से संबंधित है तो ये गलत हो गया। राजगुरु लाहौर षड्यंत्र से संबंधित नहीं है, लेकिन राजगुरु और भगत सिंह को और बटुकेश्वर दत्त को एक साथ फांसी हुई थी, तो इसका आंसर जो है वो बटुकेश्वर दत्त और भगत सिंह है। इन्होंने ही सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में दिल्ली में बम फेंका था और सांडरस की हत्या की थी। कर्नल लॉर्ड कर्जन के बंगाल विभाजन का मुख्य उद्देश्य क्या था बताइए? राष्ट्रीय एकता को कमजोर करना, स्वदेशी आंदोलन का प्रारंभ करना, महात्मा गांधी को जेल भेजना, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए महात्मा गांधी को जेल भेजना नहीं था, स्वदेशी आंदोलन का प्रारंभ करने से इससे क्या मतलब? जब बंगाल विभाजन हुआ उसके बाद भारतीय क्रांतिकारियों ने स्वदेशी आंदोलन चलाया। राष्ट्रीय एकता को कमजोर करना था, क्या था? बंगाल विभाजन का मुख्य उद्देश्य राष्ट्रीय एकता को कमजोर करना, तो ये करेक्ट हो जाएगा पैंतीस का। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए यहाँ भाई कुछ मिलान करना, सुमेलित करना है, कुछ क्या सुमेलित करना है? देखिए मोपला विद्रोह है, कूका विद्रोह है, मुंडा विद्रोह है, संथाल विद्रोह है। चलिए एक एक करके सुमेलित करते हैं। देखिए मोपला विद्रोह जो था वो मालाबार के मुस्लिम थे, तो अली मुस्लियार इसका संस्थापक हो गया, ये बिल्कुल करेक्ट मिलाना पहले से ही। कूका विद्रोह जो था वो कौन था? राम सिंह कूका और भगत जवाहरमल के नेतृत्व में किया गया था। और मुंडा विद्रोह बिरसा मुंडा के नेतृत्व में किया गया था। संथाल विद्रोह सिंधु एवं कुन्नू के नेतृत्व में किया गया था। तो मिल गया। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। संथाल विद्रोह कब हुआ था? तो संथाल विद्रोह हुआ था 1855 और 1856 में। तो देखिए इसको याद कर सकते हो आप, जब अठारह सौ सत्तावन में जो मंगल पांडे ने विद्रोह किया था तो उससे एक साल पहले हुआ था, तो इसको इस तरह से याद कर सकते हो। अठारह सौ सत्तावन से एक साल पहले, तो अठारह सौ छप्पन में, अठारह सौ पचपन छप्पन में संताल विद्रोह हुआ था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। इनमें से किस भारतीय को पुनर्जागरण का पिता, देश का पथ प्रदर्शक तथा आधुनिक भारत का अग्रदूत कहा जाता है? बताइए किसकी बात हो रही है ये? आधुनिक भारत का अग्रदूत, देश का पथ प्रदर्शक कौन है? देश का पथ प्रदर्शक राजा राम मोहन राय। कौन है? राजा राम मोहन राय। प्रश्न नंबर उनतालीस से देखते हैं। निम्नलिखित में से किसने अखिल भारतीय दलित वर्ग संघ तथा बहिष्कृत भारत नामक पत्रिका का संपादन किया था? बताइए कौन है दोनों का संपादन? ये है भीमराव अंबेडकर।
कौन है? भीमराव अंबेडकर। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स का चुनाव लड़ने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो दादा भाई नौरोजी थे। रिपीटेड क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना इसको। अगला प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। 1901 में शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? ज्योतिबा फूले ने नहीं की थी, राजा राम मोहन राय ने नहीं की थी, मोहम्मद अली जिन्ना ने नहीं की थी, रविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। किसने की थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। डी करेक्ट हो जाएगा। अगला बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पे सुमेलित करना है, चलिए सुमेलित करते हैं। पंजाब केसरी, पंजाब केसरी किसको कहा जाता है? पंजाब केसरी लाला लाजपत राय। सीमांत गांधी कौन है? Khan Abdul Ghaffar Khan. Grand old man of India कौन है? महात्मा गांधी। और पाल का मतलब क्या है? लाल बाल पाल, पाल में बिपिन चंद्र पाल। अगर लाल होता तो लाला लाजपत राय, इस तरह से। और बाल बाल गंगाधर तिलक, ये शॉर्ट फॉर्म है इनकी पूछ ली जाती है। निम्नलिखित में से कौन अकबर के नौ रत्नों में शामिल नहीं है? अकबर के नौ रत्नों में शामिल पहले है वो देखते हैं। अमीर खुसरो हैं, तानसेन हैं, बीरबल भी हैं, सूरदास यहाँ अकबर के नौ रत्नों में शामिल नहीं है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए, सूरदास। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में नहीं हुआ था? देखिए यहाँ लॉर्ड चेम्सफोर्ड का शासनकाल में पहले बता देता हूँ, इनका शासनकाल था 1916 से लेकर 1921, और ये पीसीएस में पूछा गया प्रश्न है। अब देखिए इनमें से कौन सी घटनाएँ इस सन के बीच में होंगी। तो रोलेट एक्ट पारित हुआ 1919 में, तो ये भी है। असहयोग आंदोलन हुआ 1920 में, तो ये भी है। जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919, तो ये भी है। बंगाल का विभाजन का हुआ 1905 में, कोसों दूर है, तो ये ही गलत है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में नहीं हुआ था बंगाल का विभाजन। क्यों नहीं हुआ था? क्योंकि ये पहले ही हो गया था बहुत 1905 में। अगला प्रश्न है पैंतालीसवां प्रश्न, जब 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई उस समय भारत का वायसराय कौन था? देखिए कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न और अच्छा प्रश्न है, बताइए कौन था भारत का वायसराय 1906 में। अब 1906 में इनमें से देखिए किसका कार्यकाल था, ये था लॉर्ड मिंटो द्वितीय। किसका? लॉर्ड मिंटो द्वितीय। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने झांसी में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाया था? देखिए कर्नल नील ने नहीं दबाया, निकलसन एवं हडसन ने, इन्होंने तो दिल्ली में दबाया था। जनरल रेनार्ड ने फैजाबाद में दबाया था, ये भी गलत है। जनरल ह्यूरोज ने, जनरल ह्यूरोज ने झांसी में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाया था। याद है, इम्पोर्टेंट है। जब 1911 में बंगाल विभाजन रद्द कर दिया गया उस समय भारत का वायसराय कौन था? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया ये भी, इस तरह से पूछ लिया जाता है एग्जामिनर घुमाकर। 1911 में बंगाल विभाजन जब रद्द कर दिया गया तो भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड कर्जन तो हो नहीं सकते क्योंकि 1905 लॉर्ड वेलिंगटन नहीं थे, लॉर्ड लिनलिथगो नहीं थे, ये थे लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। कौन थे बंगाल विभाजन के समय जब रद्द कर दिया गया था उन्नीस सौ ग्यारह में, तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय थे भारत के वायसराय। प्रश्न नंबर अड़तालीस देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य लॉर्ड डलहौजी ने नहीं किया था? लॉर्ड डलहौजी ने नहीं किया था। रेलवे लाइन का संचालन किया था अठारह सौ चौवन में। टेलीग्राफ लाइन का भी संचालन किया था अठारह सौ तिरपन में। सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना भी की थी इन्होंने। स्थायी बंदोबस्त इन्होंने नहीं किया था, क्योंकि स्थायी बंदोबस्त किसने किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। किसने? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट, निम्नलिखित में से किसे स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है? तो ये कहा जाता है लॉर्ड रिपन को। किसको? लॉर्ड रिपन को। बहुत बार पूछा है एग्जाम में। अंतिम प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये भी। इनमें से किसने पिंडारियों और मराठाओं का अंतिम रूप से दमन किया? बताइए किसने पिंडारियों और मराठों का अंतिम रूप से दमन किया? देखिए विलियम बेंटिक नहीं है, लॉर्ड वेवेल नहीं है, लॉर्ड चेम्सफोर्ड नहीं है, ये हैं लॉर्ड हेस्टिंग्स। कौन है? लॉर्ड हेस्टिंग्स। तो देखिए सारे के सारे इम्पोर्टेंट प्रश्न थे ये, पचास के पचास भारतीय इतिहास से, और इनमें से एक या दो प्रश्न ज़रूर आपके एग्ज़ाम में पूछ लिए जाएंगे, क्योंकि सारे के सारे प्रश्न ऐसे हैं जो पहले भी एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और जिनकी पूछे जाने की संभावना 99% तक रहती है, और ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है। चलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए, दूसरों की हेल्प हो जाएगी। अगर लिख लिख कर आपको याद होता है तो लिख लिख कर भी याद कर सकते हैं इसको। एक दो बार अभी देख लेना, चौबीस और पच्चीस तारीख में एग्ज़ाम है, तो अट्ठारह तारीख से एक फ़्लो बनाना और सारे टेस्ट प्लेलिस्ट में जाके एक बार में देख डालना, अच्छे से रिवीजन हो जाएगा और मार्क्स अच्छे ले आएंगे, क्योंकि माइनस मार्किंग तो है नहीं, इसलिए सारे के सारे अटैम्प्ट करके आना। Thank you.